लेटेस्ट नियूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले नमस्कार बीबी नियूज में आपका स्वागत है, सेक्स इनसान के लिए बहत ज़रूरी है यह किसी के लिए प्यार जताने का तरीका है, तो किसी के लिए दबा है, यह हमारे लिए जरूरी शारीरे क्रिया है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यही सहवास जान भी ले सकता है जी हाँ, अधिक सहवास जान ले लेता है सांपों के मामले में यह उनकी जीवन अवधी घटा देता है कनाड़ा के मैनिटोबा में सांपों की एक प्रजाती पाई जाती है जिसका नाम है गाटर स्नेक्स इन स्नेक्स के शरीर का हिस्सा भूरा पीला और हलका लाल होता है जबकि मादा की खाल सिर्फ भूरी और पीली होती है रिपोर्ट्स के मताबिक इन नर्स्नेक्स की जीवन अवधी मादा के मुकाबले कम होती है इसका कारण उनका अधिक सहवास करना होता है ये स्नेक्स सेक्णों की संख्या में एक मादा पर तूट पड़ते हैं अती सक्रिय होकर ये गुछे बनाते हैं और फिर उनके साथ सहवास की क्रिया को अंजाम देते हैं एक मादा पर नर्स स्नेक्स काफी देर तक लिपटे रहते हैं रिपोर्ट्स के मताबिक इन नर्स स्नेक्स की जीवन अवधी मादा के मुकाबले कम होती है इसका कारण उनका अधिक सहवास करना होता है नर्स स्नेक्स मादा के मुकाबले जल्दी परिवक्व हो जाते हैं वे आठ माहत तक बिल में रहते हैं एसा बताया जाता है कि ये snakes बगेर खायग पर ये ही बिल में वक्त गुजार सकते हैं। जब वसंत त्रितु आती है तो वे बाहर निकलते हैं और सहवास में जुड जाते हैं। ऐसा बताया जाता है कि एक मादा गाटर स्नेक के साथ सेक्डों नर्स एहवास करते हैं। सिर्णी यूनिवर्सिटी के क्रिस्टफर प्रीजे इनने इस बारे में बताया कि मादा स्नेक्स बिल के आसपास ही रहती हैं। एक से तीन दिन तक वे नर्सनेक्स संग सहवाज करती हैं। उसमें से बहुत कम ही नर्सनेक्स होते होंगे, जो एक हफ़ता या फिर 21 दिन जी पाते होंगे।